आज हम प्लंबर ट्रेड का टॉपिक सेफ्टी के प्रश्न का अभ्यास करेंगे अगर आप इस चैनल पर फर्स टाइम आए हो तो सब्सक्राइब जरूर से करिए यहां आपको हर ट्रेड के टॉपिक वाइस एमसी क्यू और सीबी टी पेपर सोल्यूशन मिलेंगे जीस की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है गायल व्यप्ति के रक्तस्राव को कैसे रोके? राइट आंश्वर आप्शन है अप्लाइ प्रेशर ओवर दे वाउंड घाव पर दबाव डालें कार्य स्थाल पर दुरगटना से बचने का पहला कदम क्या है? राइट आंश्वर आप्शन दी सुरक्षा सावधानियों का पालन करके किस अवधी को स्वर्निम घंते गोल्डन आज के रूप में संदर्हित किया जाना है? राइट आंश्वर आप्शन सी फर्स थर्टी मिनिट्स आफ्टर इंसिदेंट घटना के तीस मिनिट बाद रद्धी कागस के प्रिथकरण के लिए डिब्बे का रंग कोड क्या है? राइट आंश्वर आप्शन सी ब्लू नीला सिर्की सुरक्षा के लिए किस व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरण पीपी का उप्योग किया जाना है? राइट आंश्वर आप्शन B हलमेट राइट आंश्वर आप्शन B अंगाड़िग राइट आंश्वर आप्शन C रास्ता दे राइट आंश्वर आप्शन C राइट की सुरक्षा के लिए किस व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरण का उप्योग किया जाना है? राइट आंश्वर आप्शन B हाइट के दस्ताने प्लास्टिक कच्रे के डिब्बे के लिए रंग कोड क्या है? राइट आंश्वर आप्शन है येलो पीला पैर की सुरक्षा के लिए किस पीपी का उप्योग किया जाना है? राइट आंश्वर आप्शन D सेफटी शूज आग लगने की स्थिती में ततकाल क्या कारवाई की जानी चाहिए? राइट आंश्वर आप्शन B रेज अन अलाम अलाम बजाएं ज्वलनशील और चलने वाली तरल आग के लिए किस अगनिशामक यंत्र का उप्योग किया जाना है? राइट आंश्वर आप्शन B फोंग एक्स्टिंग्विशर विच फायर एक्स्टिंग्विशर इस उस्टिंग्विश क्लास B फायर? बी श्रेणी की आग को बजाने के लिए किस अगनिशामक यंत्र का उप्योग किया जाना है? राइट आंश्वर आप्शन D कार्बन डियोकसाइड एक्स्टिंग्विशर हमारा अगला तोपीक है है हन्टूल्स